मुकेश अमबानी और परिवार को बहुत मानते थे उन्हें क्या पता था कि उनकी राहें एक अनोखे तरीके से जुडने वाली है ये दो परिवार अमबानी और मर्चेंट भारत के सबसे अमीर और असूखदार लोगों में से थे वे एक ही आलीशान पार्टियों और चैरिटी कारेक्रमों में जाते थे उनकी जिन्दगी एशो आराम और रुद्बे से भरी थी ऐसी ही एक पार्टी में जगमगाती जूमरों और शास्त्रिय संगीत के बीच किस्मत ने उनके बच्चों को मिलाया अनन्त अंबानी मुकेश के सबसे छोटे बेटे एक शान्त और सोचने वाले नौजवान थे राधिका मर्चेंट वीरेन की बेटी में एक अलग ही चमक थी जो हर जगह को रोशन कर देती थी उनके पिता आपसी सम्मान और भविश्य के लिए एक जैसी सोच रखते थे इसलिए उन्होंने अपने बच्चों के बीच दोस्ती को बरहावा दिया अनन्त और राधिका अपनी अलग-अलग शख्सियत के बावजूद अपनी परवरिश और संस्कारों में समानता पाते थे उन्हें क्या पता था कि ये दोस्ती एक अमर प्रेम कहानी में बदल जाएगी साल बीचते गए हंसी, राज और बच्चपन की दोस्ती के साथ अनन्त और राधिका एक दूसरे के बिना अधूरे थे उनका रिष्टा हर बीचते साल के साथ और गहरा होता गया वे एक दूसरे की जीत का जश्ण मनाते और मुश्किल समय में एक दूसरे का साथ देते उनके परिवार वाले खूशी से देखते थे कि उनका प्यार कैसे बापाचा रहा है मासून दोस्ती से गहरे रिष्टे में बदल रहा है प्यार में अनंद जिनका मजाक अक्सर उनके वजन को लेकर उड़ाया जाता था ने खुद को बदलने का फैसला किया अच्छी सेहत और आत्म विश्वास पाने की चाहत में उन्होंने अपना वजन कम किया राधिका उनकी सबसे बड़ी हौसला अफजाई करने वाली हर कदम पर उनके साथ खड़ी रही उनका अटूट समर्थन उनके गहरे रिष्टे का सबूत था उनकी प्रेम कहानी बिना किसी परेशानी के नहीं थी जैसे जैसे राधिका एक खूबसूरत युपती के रूप में निखरती गई, पुरानी दोस्ती और अफवाहें ओडने लगी लोग उनके बारे में तरह तरह की बातें बनाने लगे, उन्हें एक ऐसी लड़की बताने लगे, जो बस बार्टियों में जाती है लेकिन अनन्ध उनके रिष्टे और उनके प्यार पर भरोसा करते हुए, इन बातों पर ध्यान नहीं दे ले थे वह राधिका के दिल की अच्छाई और उनके अंदर छिपे साफ दिल को जानते थे अनन्ध का वजन कम करना किसी प्रेरणा से कम नहीं था, उन्होंने कड़ी मेहनत और एक स्वस्थ जीवन शैली को अपनाया बदलाव साफ दिख रहा था, ना केबल शारीरिक रूप से बलकि उनके व्यवहार में भी वे अब नए आत्मविश्वास के साथ चलते थे, उनकी आँखों में एक नई चमक थी राधिका उनके समर्पन और द्रिड़ता को देख कर उनसे और भी प्यार करने लगी वह उनकी इच्छा शक्ती और खुद को बहतर बनाने की लगन की प्रशंसा करती थी मुश्किलों का सामना करते हुए उनका रिष्टा और मजबूत हुआ उन्होंने दुनिया का सामना एक साथ किया, उनका प्यार उम्मीद और प्रेणा की गिरणा था राधिका के अतीत के बारे में बातें कभी बंद नहीं ही लेकिन अब उनमें दर्द देनी की ताकत नहीं दो राधिका के चरित्र पर अनंद के अटूट विश्वास ने सबसे बड़ी अफवाहों को भिखर्ण करती है उनका प्यार विश्वास और समझ का प्रेणा मुश्किल अपद भी जई है वे एक साथ मजबूती से खड़े रहे उनका बंधन सच्चे प्यार का एक उदाहरन था राधिका के अतीत की अफवाहें उनका पीछा करती रहे समाज हमेशा दूसरों को जज करने और बुरा कहने को तयार उन्हें एक ऐसी लड़की बताता जो दिल तोड़ देती है जो आगे बढ़ने के लिए अपनी खुबसूर्ती का इस्तिमाल करती है अनन्त जानते थे कि अफवाहें सिर्फ जलन और उनकी प्रेम कहानी को खराब करने की कोशिश थी उन्होंने राधिका की दयालूता को खुद देखा था, दूसरों की मदद करते हुए देखा था अनन्त अपनी उम्र से कहीं ज्यादा समझदार थे, उन्होंने अफवाहों के पीछे के सच को समझ लिया था वे जानते थे कि राधिका का दिल साफ है, उनके इरादे नेक है उनका रिष्टा एक दूसरे के साथ बिताए पलों और अटूट विश्वास से मजबूत हुआ था उन्होंने अफवाहों का डट कर सामना किया, उनका प्यार ही उनकी ताकत था अनन्त का, राधिका पर अटूट विश्वास, उनके प्यार ने दिखा दिया कि उनका रिष्टा कितना गहरा है अनन्त उनसे प्यार करते थे, उस 26 से नहीं जो दुनिया को दिखती थी, बलकि उस लड़की से जो वो असल में थी, समझदार, दयालू और वफ़दार जब उनकी सगाई की खबर आई, तो पूरा भारत खुश हुआ, देश उनकी प्रेम कहानी से मंत्रम मुद्ध हो गया और उनके शादी का बेसबरी से इंतजार करने लगा और वो शादी वाकई भव्य थी, अमबानी परिवार ने कोई कसर नहीं छोड़ी, उन्होंने अपने आलीशान, मुंबई वाले घर, एंटीलिया को एक परिलोक में बदल दिया शादी एक शाही जशन थी, हमारे रुत्बे और दौलत की निशानी महमानों की सूची में दुनिया के सबसे अमीर और ताकतवर लोग शामिल थे नेता, बिजनेसमैन, धार्मिक नेता और बॉलीवुड सितारे इस मौके पर चार चांद लगा रहे थे महमान, अपने सबसे अच्छे कपड़ों में सजे हुए, नए जोडे को आशीरवात दे रहे थे शादी गुजराती रीती रिवाजों से हुए राधिका एक खुबसूरत लहंगे में बेहद प्यारी लग रही थी अनन्त, जिनकी निगाहें बस अपनी दुलहन पर टिकी थी, शेरवानी में बहुत खुबसूरत लग रहे थे जैसे ही हमने एक दूसरे से हमेशा के लिए प्यार और साथ निभाने का वादा किया दुनिया ने हमारी प्रेम कहानी को देखा और हमारा दीवाना हो गया और संस्कृतियों से परे थी, जिसने सभी को याद दिलाया कि सच्चा प्यार ही हर मुश्किल को पार कर जाता है